अब कोई कहता पचास लाग का इनाम गर्दन काटने पर उन्हें पता नहीं है ज़रा उनसे कोई पूछे वह किस कि गर्दन काटोगे सच्चा अंबेट कर वादी कभी डर नहीं सकता और डर तो दूर की बात है वो आसानी से कभी मर भी नहीं सकता जातियों को छोड़ दो समाज और जब यी समाज कूरा ईक्षिट होकर बहुत दमे भारत बनेगा तो पूर्य दुनिया के बहुत देने वेरा हमारी सब्दाब खड़े už जाएंगे तो भारत के इंदर 50 क्रोड लोग जब बहुत होंगे तो अल्पमत में कौन होगा कौन होगा अल्पमत में वो ही होगा जो हमें डराने की कोसिस कर रहा है उससे ये खामे खागी उसे पागल बनके दोरे पढ़ने सुरू हो जाते न ये हमारे संगर्स की जीत है एक सवाल है उस सवाल का जवाब हमें और आपको खोजना होगा सवाल ये है कि डॉक्टर बाबा साहब अम्बेट करजी ने अपने चार-चार बच्चे हमारे लिए गमाए माता रमा भाई को जवानी में हमारे लिए गमा दिया और अपनी पुरी जिन्दगी अपनी पुरी जिन्दगी जलाकर हमारे जीवन में रोशनी दी उन्होंने ऐसा क्यों किया क्या जिस तरह की उमीद वो हमसे रखते थे क्या हम लोग उन उमीदों पर खड़े उत्रे क्या उन्होंने इसी लिए रिजर्वेशन की वैवस्ता की कि हमारे लोग पढ़ेंगे लिखेंगे, ब्यूरोक्रेट्स बनेंगे, प्रोफेसर्स बनेंगे, डौक्टर इंजीरे कलेक्टर बनेंगे, जज़ बनेंगे और बनने के बाद अपने परिवार तक सीमित रहे जाएंगे क्या उन्होंने इसी लिए राजनीती में रेप्रेजेंटेशन की विवस्था की थी कि हमारे लोग ग्राम पंचायत के प्रधान, जला पंचायत, विधान सभा या संसद के अंदर संसद बनके, मंत्री बनके और केवल मोईमस्ती में लग जाएंगे ये रेप्रेजेंटेशन तो इसलिए दिया था कि हमारे लोग समाज के तकलीफ को और उनके हक और अधिकार के लिए संसद के अंदर और विधान सभाव के अंदर लड़ेंगे लेकिन क्या यह जिम्मेदारी हमारे पब्लिक रेपरेजेंटेटिव ने पूरी की जो रेपरेजेंटेशन हमें दिया वो ईक जिम्मेदारी थे एक दाइतव था क्या हम लोगों ने उस दाइतव को निभाया ये सवाल हमें अपने से पूछना चाहिए उन्होंने जो जाती तोड़क मंडल के सामने 1935 का जो भासन लिखा जिसमें आयर जो कुछ परिवर्टन करवाना चाहते थे लेकिन डॉक्टर बाबा से पंबेटकर जी ने खाया मैं तो एक कोमा और मात्र भी नहीं हटा हूंगा और उपर एनिलेशन उफ कास्ट के रूप में पुस्तक के रूप में हमारे सामने आया मैं समझता हूँ इस समाजी की वैवस्था का इतना सुंदर चितरन इतना बहतरिन रिसर्च और इस समाजी की वैवस्था का इतना अच्छा ओपरेशन सहे जो एनिलेशन उफ कास्ट के अंदर है वो किसी दूसरी पुस्तक में नहीं मिलेगा और जो बात वो समझाना चाहते थे वो बात उन लोग ने तो समझ ली जिनों नो समाजी की वैवस्था का निर्मान किया लेकिन वो वाक उन लोगों ने नहीं समझी जिनको वो समझाना चाहते थे वो लोगों को बताना चाहते थे कि तुम देश में 88% होने के बावजू हजारों साल से गुलाम क्यों रहे उसके कारण क्या है उसकारण को समझाने का उन्होंने प्यास किया और उसे बिमारी का इलाज करने का प्यास किया लेकिन जब वो उन्हें लगा कि इस बिमारी का इलाज होता नहीं दिख रहा तो उन्होंने खुद उसका फिर निवारन का रास्ता निकाला और वो रास्ता था कि जब तक जातियां जिन्दा रहेंगी तब तक जातिगत उत्पिडन भी जिन्दा रहेगा हम लोग अगर जातियों को जिन्दा रखेंगे तो हम लोग जातिगत उत्पिडन को जिन्दा रखने के जिम्मिदार होंगे वो ये बताना चाहते थे कि हमें इस पर चिंतन करना चाहिए कि ये जातिया किस ने बनाई और जातियों के बनने से किस को फाइदा हुआ और जातियों के बनने से किस को नुक्सान हुआ अगर केवल इस सवाल का हम लोग जबाव खोज लें तब आपको समझाएगा डॉक्टर बावा सहब अमबेटकर जी ने 14 अक्टूबर 1956 को बहुत द्धम की दिखसा क्यों ली और 22 प्रतिग्याएं क्यों दिलवाई लेकिन अगर इस सचाई को नहीं जानोगे केवल इतना कहोगे कि मैं बावा सहब अमबेटकर को मानता हूँ लेकिन बावा सहब की अमबेटकर की बात को नहीं मानोगे ना बावा सहब अमबेटकर को मानते हो ना बावा सहब अमबेटकर को जानते हो ना उनके विचार को आचरने में उतारते हो ये गले में नीला पटका हमारे लिए क्रांति का प्रतिक हो सकता है लेकिन ये पंसील का पटका हमारा अभिमान और गोरव है अगर लीला पटका भी गले में हो और पंसील का पटका भी गले में हो और पंसील को अपने जीवन में आचरन में उतार ले तो साइध हम डॉक्टर बावासब अमबेटकर का सपना पूरा कर सकते हैं पर उसके लिए सच्चा अमबेटकर वादी बनना होगा नकली अमबेटकर वादी बनने से काम नहीं चलेगा इस लड़ाई को लड़ना होगा मैंने एक विधायक रहते हुए और मंत्री के तोर पर रतनलाल जी इस बात के गवाएं और आप लोगों ने भी अगर दिल्ली की विधानसभा की डिबेट को सुना हो तो मैंने समाजिक मुद्धों को हमेशा बेहद मजबूती के साथ बिना किसी डर के उठाया है अब कोई कहता पचास लाग का इनाम गर्दन काटने पर उन्हें पता नहीं है ज़रा उनसे कोई पूछे वे किस किस की गर्दन काटोगे सच्चा अंबेट कर वादी कभी डर नहीं सकता और डर तो दूर की बात है वो आसानी से कभी मर भी नहीं सकता हमारे अंदर जो खून का प्रवा है वो डॉक्टर बाबा से बंबेट करका खून है उसको डराने की कोशिस मत करना है डर तो तुमारे व्यावार में और नजर आ रहा है पहली बार लगा कि तीर सही निसाने पे लगा है चुकि ये लड़ाई तलवार से तीर से बंदूक से नहीं लिड़ी जा सकती ये लड़ाई विचारधारा की लड़ाई है ये विसमता और समता के बीच की लड़ाई है ये इनसानियत और हवानियत की बीच की लड़ाई है ये मानवता और दानवता के बीच की लड़ाई है एक तरफ फूले साहु अमबेटकर की पिरियार की विरासत है और दूसरी तरफ जाती वादी मानसिक्ता से पीडित बिमार लोगों की है तो लड़ाई तो बुद्धी और विवेक की है तो बुद्धी और विवेक सी जीती जाएगी अनफोर्चुनेटली हमारे लोग बहुती ज़्यादा भावुक और भोले हैं भावुकता से लड़ाई लड़ते हैं और हार जाते हैं है कि जब डॉक्टर बावा साथ बंबेटकर आपको बुद्धी और विवेक की बात करके गए तक थागर था बुद्धे ने का अत्त डीपब अपना दीपक श्यम बनो किसी बात को इसलिए मतमानो बड़े किसी दर्मसास्तर में लिखिया किसी बहुत बड़े व्यक्तिने कही है किसी बात को मानने से पहले पढ़ो समझो जानो परिक्षन करो बुद्धी और विवेक की कसोटी पर कस कर देखो उसके बाद आपको लगे ये बात सही है तब उस बात को मानो तो फिर भावुकता से क्यों करो ना मैंने जो कलराश्टमधी जी को चि consomm को लिकितियान लिखी इसके सोर्च क्या है और दूसरी बात में लिखी इनके कौन से आतंग वाली संगड़ों से तार जुड़े हैं इसकी भी जाच होनी चाहिए बहुत सारे बेकसूर लोग जेल के अंदर सड़ रहे हैं जिन्हों ने इतनी खतरनाक बाते नहीं कहीं छोटी मुटी बात में भी उनको जेल में डालावाएं कही कही साल से और ये खुले आम आतंग पैदा कर रहे हैं ये कैसे ये कैसे सोच लेते हैं कि डॉक्टर बाबा साथ बंबेट करके मानने वाले लोग आतंग कित हो जाएंगे डर जाएंगे अरे हम डरने वाले लोग नहीं है ये तुमारा डर है जो ये बोल रहा है हम लड़ेंगे हम जीत सचराएं में अगर कोड़ा है तो हमारे अपनी समास के लोग है जो मैं इसकंद माइना चाहता हूँ कि जाती उन्होंने बिलाई जाती से उन्हें फायदा हुआ वो जाती को जिंदा रखना चाहते हैं हमें हजारों जातियों में बाट दिया और हम भी जाति को जिंदा रखे हुए हैं जातियों को बनाए रखोगे तो फिर जीतोगे कैसे अरे आपको अगर मेरे सब्दों में जरासा भी जूटने जराए तो राजंदर गोतम की गरदन काट देना जितने दलित बहुजे ने जरा सबके बलड के नमूने लेकर अच्छी सची लेब में जाच करा लो तो डियने से पता लगेगा हमारा खूण एक है अगर हमारा खूण एक है तो फिर आपस में रोटी बेटी का रिस्टा करने में दिक्कत क्यों है हम लोग टुकडों में क्यों बटे हुए हैं अपनी लडाई को टुकडों में क्यों लड़ रहे हैं अगर एक जुट होगे तो लड़रे की ज़रूरती नहीं पड़ेगी यह उनका डर उन्हें लग रहा है कि वो अल्पमत में आ जाएंगे अगर सारे भुजन बौध होगे तो मैं उनको कह देना चाहता हूँ या तो तुम जाती उन्मूलन के लिए हमारे साथ अगर जाती होगो खत्म कर दो वरना पूरा का पूरा भारत बौध में बनेगा तुम रोक नहीं पाओगे तुम एक को मार लोगे दो को मार लोगे दस को मार लोगे तुम मारते मारते तुमारी पीडियां खत्म हो जाएंगी और भारत बौध की ओर चल पड़ा है हम लोग कोई कमजोर लोग नहीं है हमारे महापुरसों ने पूरे जीवन मेहनत से खाया है और तुम लोगों में से जादे तर ने हमारी मेहनत का चुराके छीन के खाया है तो ये डराने की कारवई, ये डराने की भासा बोलना बंद करो, ये भासा बताती है कि तुम डर गए हो, चुकि तुम अब लग गया है कि अब भारत और भाहुजन बुद्ध की और चल पड़ा है, तो बुद्ध तो बनेंगे, बुद्ध तो हम बनेंगे, हर वो व्यक्ति ज वेकती बहुत ताकतबर होता है गाली गलोच करने वाला आदमी धमकी देने वाला आदमी बेहत कमजोर डर्पोक होता है हमारे लोग दर्पोक और पैर नहीं है जो लोग 16-16 घंटे काम करके मैनत मसक्कत करके हजारों साल की गुलामी के जन्जीरों को तोड़ कर यहां तक पहुचे है वो लोग डरेंगे नहीं उनको समझ आ गया है और पता चले कि उसने गंदा पानी पिया जिसकी वज़े से उसको पेट में इंफेक्शन हो गया तो वो गंदा पानी पीना छोड़ देगा दवाई लेगा ठीक हो जाएगा लेकिन अगर कोई व्यक्ति यह जान ले कि जिस पानी को गंदे पानी को पीने से बिमार हुआ है वो दवाई भी ले और गंदा पानी पीना ना छोड़े तो क्या वो ठीक हो जाएगा नहीं होगा ना तो समझ लो हमारी बिमारी का कारण यह जातिया है हम उत्पीडन से छुटकारा भी चाते हैं और जाती भी नहीं छोड़ना चाते तो तो कभी छुटकारा मिलने वाला नहीं है जिस परकार अनेको नदियां अलग-लग नाम से जानी जाती है लेकिन समुद्र में गिरने के बाद अपनी पहचान खो देती है और शागर कहलाती हैं समुद्र कहलाती है उसी परकार हमें जो जातिया कुद्रत में नहीं मराई चुकि पुरे दुनिया के अंदर किसी देश में जाती नहीं है जाती केवल भारत में है यह बढ़ने मेवस्ता केवल भारत में है कोई आदमी गंबीर रूप से बिमार हो जाए और डॉक्टर कहे कि भी तुम्हारा बड़ा उप्रेशन होना है दस यूनिट ब्लड चाहिए आपकी जान तब बचेगी बड़े उप्रेशन से लेकिन दस यूनिट ब्लड का इंतजाम करो मुझे पूरे दुनिया में केवल एक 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 जामपल दिखा दो जिसका ओप्रेशन होना है जो पीडित है वो ये कहे मुझे केवल ब्राह्मन का या छत्रिये का ब्लड चाहिए तो जब जान बचानी है तब तो ब्लड चाहिए तब ब्राह्मन का छत्रिय का हिंदू-मुस्लिम का सिक्र का ब्लड नहीं चाहिए इंसान का ब्लड चाहिए ना चुकि जानवर का ब्लड इंसान को चड़ नहीं सकता इसका मुझा कुदरत ने तो सब को इंसान बनाया और चलाक इनसानों ने हमें हजारों जातियों में बाढ़ दिया वो चलाक लोग आज भी अपनी चलाकी कर रहे हैं हम लोग बेवकूफ हैं जो उनकी चलाकी में फसे हुए हैं हम लोग हैं जो आपस में रोटी बेटी का रिस्ता करने के बज़ा इन जातियों को जिन्दा रखे हुए हैं और हम मेंसे वो लोग और भी ज़्यादा बेवकूफ हैं जो अपने गाउं के सामने बोड लगाएं अपनी गाड़ी पे लिखें दे ग्रेट चमार, डी ग्रेट महार, डी ग्रेट बालमिकी अरे जाती ग्रेट कब से हो गई भई? विचार धरा ग्रेट होती है, जाती वाती कुछ नहीं है इसलिए जातियों को छोड़ दो, समाज को जोड़ दो हमने नारा दिया मिसेंजेविम के अमादम से जाती छोड़ो, समाज जोड़ो बहुत धम्मे की क्या पैचान, मानाओ मानाओ, एक समान और मेरे सामने विकल्प दो में से एक था रतनलाल जी घर पे बैटे वे तम कई सारे भाई लोग बैटे चर्चा कर रहे थे किसी मुद्दे पर हमारे विचार में थोड़ा समत भी था लेकिन जब बुद्ध ने कहा बुद्दी दर विवेक से फैसले लो तो हमने बुद्धी और विवेक का इस्तेमाल किया, नजरी आलग हो सकता है साथ जज कहते और छे कहते हैं, यह होना चाहिए साथ का मान लिया जाता, छे का नहीं माना जाता लेकिन दोनों अपने जज्जमेंट के लिए रिज्जिनिंग देते हैं बिंग एन अड़ोकेट डाइनोइट दोनों पक्स के जजजिज अपने अपने जज्जमेंट के फेवर में लोजिक देते हैं रिज्जिनिंग देते हैं तो रिजनिंग अन्पनी अपनी है मुझे तो मेंसे एक बात चुननी थी या तो मैं अपने समाज के हकदिकारी की लड़ाई को लड़ने के लिए डॉक्टर बाबा सब बंबेट करके रस्ते पे चलूँ या फिर मैं जैसे लोग जिन्दी के पर मंत्री बने रहते आएं तो मैं भी फिर मंत्री बना रहूँ मुझे लगा कि मुझे अपने समाज के हकदिकारी की लड़ाई को लड़ने के लिए डॉक्टर बाबा सब बंबेट करके रस्ते पे चलना चाहिए इसलिए मैंने रिजाइन किया जो लोग 22 प्रतियाओं की उपर की तीन चार प्रतियाओं का विरोध कर रहे हैं मैं सच बता रहो विरोध करने वालों ने बाइस प्रतियाओं का पढ़ा नहीं होगा जिस दिन पढ़ लेंगे न, उस दिन उनके दिमाग के जो अंदर जो कीशड जमी है, वो साफ हो जाएगी जब ठाने के अंदर पूस्तास के लिए मुझे बुलाया ऐसे चुने जो जो सवाल लिखे, मैंने उन सवालों के जबाब दे दिये उसके सवाल पूरे हो गए की, डी सीपी ने का कि यह जो जब आप इन्होंने दिये सवालों के मुझे ले के आजओ, ऐसे चो कहने जिए आप थोड़ा यहां बैटो, चाय भाई पियो, मैं जड़ा यह बयान, डी सीपी को पढ़वा के आता हूं, मैंने का भाई टेकनिकली इतना दुनिया आगे बढ़ गई है, बोट सेप कर दो, पढ़ लेंगी, उन्होंने फिर डी सीपी को फोन किया, उन्हों का नहीं नहीं आप ले के आओ, मैं तो समझ रहा था कि डी सीपी नहीं बुला रहा, य यह बीजेपी के बड़े नेता और उनके वकिलों की फोस बैटी हुई थी, वो वहां गए, उन्होंने सवालों के जवाब पढ़े और पढ़के देखा है, यह तो सारी इतनी ताकिक बात है, इसका तो कोई हमारे पास भी जवाब नहीं है, तो उन्होंने तीन जवाब और S जो वापस आए, मैंने का भई, आगए, मैंने का बताओ क्या किस सवाल है, तीन सवाल में से मैंने दो के जवाब देखे, जो तीसरा सवाल था, वो मैं आपको बताना चाहता हूं, उनका जवाब, उनका क्वेस्चन था, क्या यह बाइस प्रतिग्याएं जो 14 अक्टबर 1956 को प्रासेंगिक हैं, जितनी उस वक्त थी, मैंने लेके 56 से बाद का, चुकि 56 तक तो बावा साहिब का हो गया, 56 से आध तक की जितनी बड़ी घटनाएं हमारे साथ उत्पड़न की घटी हैं, उनका हवाला देते हुए, और जितंदर मेगवाल, इंदर मेगवाल का, हातरस की पेटी का, परताब गड़ में मूर्ती छोलेन पहत्या का, सारी घटना करम देते हुए, और पुरी के, जगनात पुरी के मंदिर की घटनाएं की राश्टरपती रहते हुए, रामनात कोविन जी को भी मंदिर में गुसने नहीं दिया, कि तुम राश्टरपती हो लेकिन दल परसंगिता आज भी उतनी है, उसके बाद तो फिर वो फंस गए, उनके पास जबाब नहीं है, चुकि इसका जबाब केवल बौध में भारत है, भारत तो बुद्धी और विवेक से चलेगा, भावनाव से ली चलेगा, और भारत किसी के बाप की बपोती भी नहीं है, वो तो घड़ा चुलेने पर आज भी हमारे बच्चों की हत्या कर रहे हैं, वो तो मंदिर में घुसने पर मूर्ती चुलेने पर आज भी हमारे भाईयों का कत्ल कर रहे हैं, बनलब आप हमारी हत्या करते आ रहे हो हजारों साल तक, उस दर्द का तुमें हैं, और हमारी 22 प्रति ग्याओं से तुम्हें दर्द हो गया अगर ये तुम्हें दर्द हो रहा है तो जब तक तुम जाती वात को जड़ से खत्म करने के लिए हमारे साथ नहीं आते ये दर्द हम तुम्हें बार बार देगे और यह गुलामी और यह उत्पीडन हमें स्विकार नहीं है हमारा दिल रहता है जब अख़वार में देखते हैं आसमी वो लोग कभी करेंगे या नहीं करेंगे वो तो हमारे लोगों की हत्या करने में गौरव समझते हैं यह चलने वाला नहीं है हम मर सकते हैं किसी कीमत पर जुक नहीं सकते हैं हम लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी और जो रतनलाल जी कह रहे थे ना कि केबल सांती और मान मैं बावा साहिब को मानता हूं तता कि दुद्ध को मानता हूं फूले सब उम्बिटकर की विरासत को आगे बढ़ाने का मेरा संकल पे ये लड़ाई हत्यारों से नहीं लिड़ी जा सकती चूकि ये लड़ाई विचारधारा की है इसे विचारधारा से लड़ना होगा भावन समाज को जोड़ तो जब इस समाज पूरा एक जूट हो के बहुत दे में भारत बनेगा तो पूरे दुनिया के बहुत देदेस हमारे साथ खड़े हो जाएंगे और बहुशनों में से आदे भी अगर बहुत बन गए आदे भी तो भारत के इंदर है पचास करोड लोग जब बहुत होंगे तो अल्प्मत में कौन होगा कौन होगा अल्प्मत में वो ही होगा जो हमें डराने की कोसिस कर रहा है एक्चल हमें नहीं डर आ रहा है उसका डर उससे ये खामे खा कि उसे पागल बनके दोरे पढ़ने सुरू हो जाते हैं यह हमारे संगर्स की जीत है मैं इसे अपने संगर्स की जीत मानता हूँ कि पहली बार आरसेस चीफ को आके ये कहना पड़ा कि अब वण व्यवस्ता और जाती वाद खतम होना चाहिए अब ये तैस समाज को नहीं करना चाहिए कौन गोड़ी पर चलेगा कौन नहीं चलेगा सबके जलासे मंदिर कबरिस्तान एक होने चाहिए ये पहली बार आरसेस ने बोला है ये आपकी विचारधरा की और आपकी एकता की जीत है इसको भी और आगे बढ़ाना है चुक्कि अभी तो क्यवल मन में नहीं है जुबा पर आया है अभी उन्हें मन में भी स्विकार करना पड़ेगा अगर भारत को वोई गोरो लोटाना जो तथाकत बुद्धे के समय पर समरा ट्रसों के टाइम पर पूरा भारत बौद्ध में था तो भारत को बुद्धी और विविक से चलना होगा भावनां से नहीं मैं दलिट पेंथर्ज की पचासवी वर्जगांट पर आपको बढ़ाई तो दूँगा सुबकामने तो दूँगा चुकि दलिट पेंथर्ज का इगोरो साली तिहास है लेकिन आज दलिट पेंथर कहा है इस सवाल का जबाब तुम्हें खुद खोजना होगा सबसे ज़्यादा बहुत बिविहार पूरे दुनिया में अगर कहीं है तो नागों की नगरी हमारे बहुजनों की जो एतिहासिक राजधानी नागपुर है नागपुर के अंदर है लेकिन नागपुर के गली-गली में संगठन है मैं समता सेनीदल का 32-33 साल सिपाई रहा हूँ नेशनल चीफ जनल सेक्रेटी तक रहा हूँ सालों तक कोस्पोर्ट में केस भुगते हमने लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ हम ही लोगों ने हजारों संगठन बना दिये समता सेनीदल की कई टुकडे बना दिये आरप्याई के कई टुकडे बना दिये भारतियों बहुत दो माजवए कई टुकडे बना दिये जब हमारा विचार धारा एक है लक्स एक है तो फिर हम टुकडे में क्यों बटे हैं और जाती बिमारी का कारणे तो हम जातियों में क्यों बटे हैं बस इस सवाल का जवाब खोज लीजिए आपको आजादी मिल जाएगी आप फिर से प्रबुद्ध भारत बावासभी का बद्ध में भारत का निर्मान कर पाएंगे बावासभी के सपनों को पूरा कर पाएंगे आपने मुझे सम्मांग दिया बोलने का मुका दिया इसके लिए मैं आपका अभार्विक करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाब नहों बदाए जै भीन जै भारत